Hello BSc first year student, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे B S C first year botany के सेकंड semester में आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है आर्चिगोनिएट्स एंड प्लांट आर्किटेक्चर। दोस्तों, इस semester से ऑलरेडी मैं कई सारी वीडियोस अपलोड कर चुका हूं। अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको एक अलग से playlist मिल जाएगा। आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे Cycas का पार्ट वन, जिसके अंदर हम कवर करेंगे एक most important topic morphology of Cycas. इस वीडियो के अंदर हम Cycas की मॉर्फोलॉजी के बारे में, उसके सिस्टमेटिक पोजीशन के बारे में, डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के बारे में डिस्कस करेंगे। तो ये Cycas का पार्ट वन है। स्टूडेंट, यदि आप B.Sc के कॉन्सेप्ट को हिंदी में समझना चाहते हैं तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। चलिए सबसे पहले डिस्कस करते हैं Cycas की क्लासिफिकेशन यानी सिस्टमेटिक पोजीशन के बारे में। तो ये division Cycadophyta, class Cycadopsida, order Cycadales, family Cycadaceae and genus Cycas से बिलोंग करता है। अब हम देखते हैं इसका डिस्ट्रीब्यूशन एंड अकरेंस यानी वितरण एवं प्राप्ति स्थान। वितरण का मतलब क्या होता है, यानी ये दुनिया भर में कहाँ कहाँ पाया जाता है, किस तरह से इसका वितरण यानी डिस्ट्रीब्यूशन है। दूसरा है प्राप्ति स्थान यानी नेचुरली ये कहाँ पर पाया जाता है, इसका अकरेंस क्या है। तो Cycas सदैव हरा भरा रहने वाला यानी कि एवरग्रीन पाम लाइक प्लांट होता है, जो कि डिस्ट्रीब्यूशन में world wide in distribution show करता है, यानी ये विश्व भर में लगभग सभी जगह पाया जाता है। इसकी लगभग बीस जातियां हैं, जिनमें से अधिकांश ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती हैं, परंतु इसकी कुछ जातियां जापान के दक्षिण भाग से लेकर के उत्तरी ऑस्ट्रेलिया, भारतीय द्वीप समूहों एवं दक्षिण पैसिफिक ओशियन तक पाई जाती है। इनकी कुछ जातियां Asia, Bharat, Indo China, China में पाई जाती है। साथ ही साथ एक दो जातियां जो होती है वो मेडागास्कर, मॉरिशस एवं अफ्रीका के पूर्वी किनारों पर मिलती हैं। Cycas इंडिया में प्राकृतिक अवस्था में उड़ीसा, पूर्वी बंगाल, असम के मैदानों, मद्रास, मैसूर, अंडमान निकोबार द्वीप समूहों पर पाया जाता है। भारत के अन्य भागों में यह पौधा कल्टीवेट किया जाता है। कल्टीवेट का मतलब समझते हैं, एक तो होता है कि नेचुरली पाया जाना, दूसरा होता है कि आपने उस प्लांट को वहां से हटा करके ऐसी जगह पर लगाया जहां पर वो नेचुरली नहीं उगा हुआ है, राइट, यानी उसका कल्टीवेशन किया गया है। भारतवर्ष में प्राकृतिक अवस्था एवं कल्टीवेटेड के रूप में Cycas की निम्न जातियां हैं, राइट, जैसे कि Cycas revoluta, Cycas rumphii, Cycas circellaris, Cycas beddomei, Cycas pectinata, Cycas siamensis, right. ये इसमें से Cycas रिवोल्यूटा जो है सर्वाधिक सामान्य एवं प्रमुख जाति है, जो कि बगीचों में ओर्नामेंटल प्लांट की भांति उगाई जाती है। ओर्नामेंटल का मतलब समझते हैं सजावटी पौधे के रूप में। अगर आप अपने कॉलेज में या जिस यूनिवर्सिटी में भी आप स्टडी कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप वहाँ पर के गार्डन में देखेंगे तो Cycas का प्लांट डेफिनेटली आपको देखने को मिलेगा, राइट। वो Cycas रिवोल्यूटा है। इस जाति को कभी-कभी इसके प्रारंभिक यानी प्रिमिटिव कैरेक्टर्स के कारण इसे लिविंग फॉसिल भी कहते हैं। यह जाति प्राकृतिक अवस्था में चीन एवं जापान में पाई जाती है, इसे सागो पाम भी कहते हैं, राइट। हम Cycas रिवोल्यूटा की बात कर रहे हैं। कई बार एग्जाम पेपर में दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है what is Cycas revoluta. तो Cycas रिवोल्यूटा के बारे में आप लोग इसके बारे में बता सकते हैं कि ये सामान्य प्रमुख जाति है, यानी कि ये जो यहाँ से लेकर यहाँ तक है ये पूरा आपको एक्सप्लेन करना है। हो सके तो आप लोग डायग्राम भी बना सकते हैं।
सो स्टूडेंट, अब आप लोग हेडिंग डाल लीजिए मॉर्फोलॉजी। अब हम डिस्कस करेंगे साइकस की मॉर्फोलॉजी के बारे में, यानी इसकी बाह्य रचना के बारे में। जब आप इस प्लांट को बाहरी रूप से देखते हैं, जब आप इसका एक्सटर्नल अपीयरेंस देखते हैं तो ये कैसा दिखाई पड़ता है उसके बारे में अब हम एक्सप्लेन करेंगे। तो साइकस का जो प्लांट है वो बाह्य रचना में काफ़ी सुंदर होता है, सदैव हरा रहने वाला, यानी एवरग्रीन पाम लाइक होता है। साइकस का जो प्लांट है वो स्पोरोफिटिक होता है। इसकी जो प्लांट बॉडी है वो स्पोरोफाइट होती है। स्पोरोफाइट का मतलब एक ऐसा प्लांट बॉडी जो कि रूट, स्टेम एंड लीफ में डिवाइड रहता है, उसे हम बोलते हैं स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी। तो ये जो साइकस होता है ये भी स्टेम में डिवाइड होता है, लीव्स भी आपको दिखाई देंगी, रूट भी इसमें दिखाई देंगी। तो हम कह सकते हैं कि ये जो प्लांट है ये स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी है। तो यह जड़ तना पत्ती में डिफ्रेंशिएट होता है। कंप्लीट मैच्योर जो प्लांट होता है वो लगभग 8 फीट से 14 फीट लंबा होता है, लेकिन कभी-कभी यह 40 फीट तक लंबा भी हो जाता है। अब हम बात करेंगे सबसे पहले स्टेम के बारे में, राइट। फर्स्ट ऑफ ऑल हम डिस्कस करेंगे तने के बारे में, स्टेम के बारे में। तो साइकस का जो तना होता है वो काफ़ी मोटा होता है, सिलिंड्रिकल यानी बेलनाकार होता है, स्मॉल होता है, एरियल होता है तथा अनब्रांच्ड होता है, यानी कि इसमें आपको ब्रांचिंग नहीं देखने को मिलेगी। जैसे आप लोग तने में देखते हैं जनरली एक तना यहाँ से निकला है तो इसकी ब्रांचिंग इधर से निकल जाएगी, फिर उसमें से भी ब्रांच निकल जाती है। ऐसा साइकस के प्लांट में नहीं देखने को मिलता। साइकस का स्टेम जो होता है वो अनब्रांच्ड होता है तथा कभी-कभी इसका जो स्टेम होता है वो ब्रांचिड भी दिखाई देता है। कभी-कभी कुछ इंजरीज के कारण, कई बार ऐसा होता है एक्सीडेंटली कुछ इंजरी हो जाए तो यह स्तंभाकार यानी कि कॉलमनर भी होता है। कुछ स्थायी परसिस्टेंट ऑफ लीफ बेसिस द्वारा ढका रहता है। तने के अग्रीय भाग जो एपिकल पार्ट होता है वो क्राउन के रूप में दिखाई देता है, क्राउन यानी गुच्छों के रूप में, तथा स्टेम का जो निचला सिरा है, जो लोअर पोर्शन है, वहां से जड़ें निकलती रहती हैं, राइट। आप लोग जब इसको अपने कॉलेज के गार्डन में एक्सटर्नली जब आप इसको देखेंगे तो आपको दिखाई पड़ेगा ऊपर से तो एक तरीके से इसमें जो लीफ होती है वो क्राउन की तरह दिखाई देती है, यानी कि गुच्छा सा बना लेती हैं। नीचे से अगर आप देखेंगे तो इसका जो स्टेम है वहाँ पर जड़ें निकलती हैं। अब हम बात करते हैं इसके जड़ों के बारे में यानी कि रूट के बारे में। तो स्टेम के निचले भाग में रूट्स निकलती हैं जो कि मुख्य जड़ होती है, जिसमें से बहुत सी डाइकोटोमसली ब्रांच लेटरल रूट्स निकलती हैं। इन पार्श्व जड़ों यानी कि लेटरल रूट्स में कुछ जड़ें भूमि के अंदर जा करके ऊपर आ जाती हैं, अर्थात एपोजियोट्रॉफिक हो जाती हैं। ये जड़ें मोटी तथा वायवीय होती हैं यानी एरियल हो जाती हैं तथा कुछ ब्लू ग्रीन एल्गी जैसे कि नोस्टोक, एनाबीना आदि में प्रवेश कर जाते हैं और ये जड़ें जो होती हैं वो कोलराइड रूट कहलाती है। कई बार एग्जाम पेपर में 2 नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जा सकता है व्हाट इज कोलराइड रूट्स, तो उसके बारे में आप लोग एक्सप्लेन कर सकते हैं। इन कोलराइड रूट्स में कॉर्टेक्स के भाग में एल्गल जोन होता है तथा इसमें एल्गी होती है। इन कोलराइड रूट्स का जो मेन फंक्शन होता है वो श्वसन यानी रेस्पिरेशन एवं एसिमिलेटरी होता है। इन जड़ों में एल्गी सिम्बायोसिस के रूप में रहती हैं। अब हम बात करते हैं लीफ के बारे में, यानी साइकस की पत्ती कैसी होती है, लीफ कैसी होती है।
तो साइकस के पौधों में पत्तियाँ तने के ऊपर पाई जाती हैं और ये डाईमॉर्फिक होती हैं, स्केल लीफ पाई जाती हैं और ग्रीन फोलिएज लीफ पाई जाती हैं। स्केल लीफ जो होती है वो ड्राई एवं भूरे रंग के बालों जैसी होती हैं। ये पत्तियाँ फोलिएज लीव को उत्पन्न करने वाले भाग के अग्र भाग पर पाई जाती हैं। ये पत्तियाँ फोलिएज लीव को उत्पन्न करने वाले भाग के अग्र भाग पर पाई जाती हैं तथा बाद में ये शुष्क तने यानी ड्राई स्टेम पर स्थायी रूप से स्थित हो जाती हैं। हरी फोलिएज पत्तियाँ जो होती हैं वो मोटी एवं पिनेटली कंपाउंड होती हैं। इन पत्तियों में रेकीस के दोनों ओर लीफलेट्स होते हैं। हरी फोलिएज पत्तियाँ जो लीफ होती हैं वो मोटी तथा पिनेटली कंपाउंड होती है। इन पत्तियों में रेकीस के दोनों ओर लीफलेट्स होते हैं तथा कुछ निचले जो पत्रक होते हैं, जो लीफलेट्स होते हैं, वो कभी-कभी काव में चेंज हो जाते हैं। रेकिस की लंबाई 0.6 से 1.8 मीटर तक होती है और ये पत्तियां बाल अवस्था यानी कि यंग स्टेज में सिरसिनेट वर्नेशन दिखाती हैं। सिरसिनेट वर्नेशन का मतलब समझते हैं, उसमें क्या होता है कि जैसे सिकुड़ा रहता है, एक तरीके से रिंग सा बना लेता है, फिर बाद में ओपन हो जाता है। प्लांट के ग्रोथ के साथ साथ नीचे की जो पुरानी पत्तियां होती हैं वो नीचे गिर जाती हैं और गिरने के साथ साथ ये परसिस्टेंट लीफ बेसिस छोड़ देती हैं तने पर, राइट। स्टेम पर आप देखेंगे तो आपको दिखाई देगा। अब हम डिस्कस करते हैं साइकस एक लिविंग फॉसिल है। कई बार दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है कि साइकस एक लिविंग फॉसिल है, इस तथ्य की पुष्टि कीजिए, यानी इसके बारे में बताएँ कि ऐसा क्यों कहा जाता है कि साइकस एक लिविंग फॉसिल है। कई बार ये क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा जाता है कि साइकस को लिविंग फॉसिल क्यों कहा जाता है, तो इसका आंसर आप लोग स्टूडेंट लिखेंगे साइकस साइकेडेल्स गण का यानी ऑर्डर का एक सदस्य है। इसमें एक कुल साइकेडेसी और नौ जेनेरा व हंड्रेड स्पीसीज है। ये सभी शुष्कोद्भिद हैं यानी कि जीरोफिटिक हैं तथा फर्न से इनकी काफ़ी समानता दिखाई देती है, यानी काफ़ी समानता प्रदर्शित करते हैं। मैक्सिको, वेस्ट इंडीज, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अफ्रीका विश्व के साइकेट रीजन है। साइकस इस गण का सामान्य वंश है जो कि भारतवर्ष एवं अन्य स्थानों पर उगाया जाता है। साइकस रिवोल्यूटा सर्वाधिक सामान्य भारतीय जाति है। इसको लिविंग फॉसिल भी कहा जाता है क्योंकि साइकस की एक जाति साइकस फिजुआना को जापान में योयो काना ने 1911 में फॉसिल बताया। उनके अनुसार साइकस की यह जाति साइकस रिवोल्यूटा से काफ़ी मिलती जुलती है। सो स्टूडेंट, यहाँ पर आप लोग जो डायग्राम देख रहे हैं ये है साइकस रिवोल्यूटा का फीमेल प्लांट। फीमेल प्लांट में आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर कोन नहीं बना हुआ है क्योंकि इसमें जो मेगास्पोरोफिल्स होती हैं वो बिखरी रहती हैं, वो डेंस नहीं होती हैं, वो आपस में मिल करके कोन का स्ट्रक्चर नहीं बनाती हैं। इनकी जो मेगास्पोरोफिल है वो डेंस स्ट्रक्चर कोन नहीं बनाती है, इसलिए हम कहते हैं कि फीमेल कोन जो होता है वो साइकस के अंदर वो एब्सेंट होता है, राइट। ये इसकी लीव्स हैं और ये इसका स्टेम है और ये नीचे रूट रहता है। तो ये हमने देखा साइकस के प्लांट, वो भी फीमेल प्लांट के बारे में। ये जो आप लोग डायग्राम देख रहे हैं ये है कोरोलॉइड रूट्स। अगर एग्जाम पेपर में दो नंबर में आपसे शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जाए कोरोलॉइड रूट के बारे में, तो एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, डायग्राम जरूर बनाना है। ये जो आप लोग डायग्राम देख रहे हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट डायग्राम है, इस डायग्राम को अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए। अगर दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जाए तो साथ में डायग्राम भी एक्सप्लेन कर दीजिए। इसके बाद कई बार शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जाता है साइकस का बल्बिल, जिसमें आप ध्यान से देखेंगे ये है इसकी यंग लीफ और ये इसकी ओल्ड लीफ है, राइट। ये इसकी ओल्डर लीफ है और ये इसमें नीचे की तरफ स्केल लीव्स आपको दिखाई देंगी, राइट।
तो साइकेडेल्स के सभी सदस्य जितने भी मेंबर हैं वो विशेष रूप से साइकस धीरे धीरे लुप्त होता जा रहा है तथा वह समय दूर नहीं जब साइकस की सभी जातियां लुप्त हो जाएंगी। साइकस के अंदर फॉसिल साइकेडेल्स तथा फर्न के समान प्राथमिक लक्षण भी पाए जाते हैं, अतः इन सभी कारणों से साइकस को लिविंग फॉसिल कहा जाता है। इस प्रकार से आप लोग बता सकते हैं। यहाँ तक कि आपका पूरा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। अगर दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाए साइकस को लिविंग फॉसिल क्यों कहा जाता है, तो आप लोग इतना लिख सकते हैं। अब हम देखते हैं फाइनली स्टूडेंट साइकस का आर्थिक महत्व, यानी कि ये जो साइकस है इसका इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या है। तो साइकस की जातियां आर्थिक दृष्टि से अगर आप इसको इकोनॉमिक वैल्यू से देखें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अनेक जातियों के स्तंभ व बीजों से स्टार्च प्राप्त किया जाता है। भारतवर्ष, मलाया या इंडोनेशिया इसकी तरुण मांसलोभित पत्तियां सब्जी के रूप में प्रयोग की जाती है। साइकस की अनेक जातियों का उपयोग औषधि यानी कि मेडिसिनल इसकी काफ़ी सारी वैल्यू है, यानी मेडिसिन बनाई जाती है। उदाहरण के लिए जैसे साइकस सिरसिनेलिस की जो तरुण पत्तियां हैं यानी कि जो उसकी लीव्स हैं उसका रस जो होता है वो अमावस्या की त्वचा के रोगों में व रुधिर वमन यानी ब्लड वॉमिटिंग में किया जाता है। साइकस रिवोल्यूटा के बीजों का जो उपयोग है वो सिरदर्द वाले या गलों या फिर गले में कोई प्रॉब्लम होती है उसके ट्रीटमेंट में किया जाता है। साइकस की कुछ जातियों के पराग कण नरकोटिक होते हैं। तो साइकस रिवोल्यूटा की जो लीफ होती है उसमें नाइट्रोजन की प्रचुर मात्रा यानी कि काफ़ी ज़्यादा मात्रा पाई जाती है, अतः ये धान, गन्ना, शकरकंद की फसल के लिए हरी खाद के रूप में प्रयोग की जाती है। तो आज के इस वीडियो के अंदर हमने साइकस के पार्ट वन के अंदर कवर किया इसकी मॉर्फोलॉजी के बारे में। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे इसकी एनाटॉमी के बारे में, यानी कि अब हम देखेंगे इसकी इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में। इंटरनल स्ट्रक्चर के अंदर बेसिकली हम क्या देखते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल इसकी साइकस के ट्रांसफर सेक्शन काट दिया हमने इसकी लीफ का, तो उसके अंदर हमें क्या दिखाई पड़ता है। अगर हम इसका स्टेम का ट्रांसफर सेक्शन काटेंगे तो हमें क्या दिखाई देगा, अगर हम इसके रूट का ट्रांसफर सेक्शन काटेंगे तो हमें क्या दिखाई पड़ेगा, कौन कौन सी सेल्स दिखाई पड़ती हैं, वेस्कुलर टिश्यू का क्या सिस्टम है, यानी सारी चीज़ें जो हम इंटरनली देखते हैं वो सब एनाटॉमी के अंदर आता है, राइट। सो मिलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको इसी तरह की और भी वीडियोस चाहिए तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टाटा।